ayushman yojana की वेबसाइट पर एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। पहले क्या होता था कि आपको अगर नाम सर्च करना है तो आप नाम डालते थे, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, एरिया, फिर पिन कोड, फिर उस नाम से जितने भी लोग हुआ करते थे सबका नाम आता था, उसमें से आपको अपना नाम चेक करना पड़ता था। 2011 में जब जनगणना हुई थी तो उन लोगों ने नाम की स्पेलिंग भी गलत कर दी थी, तो काफ़ी लोग जो है अपना नाम सर्च नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए वेबसाइट पर एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। आप अपने एरिया के सारे जो है लिस्ट पूरी डाउनलोड कर सकते हैं और आप हिंदी में अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों के नाम जो है इस तरीके से लिस्ट में वहाँ पर नहीं मिले थे, वो इस लिस्ट में अपना नाम आसानी से चेक कर पा रहे हैं। तो आप उस लिस्ट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपना और अपने आसपास का, अपने एरिया में सभी लोगों का नाम आसानी से कैसे चेक कर सकते हैं, तो चलिए फिर मैं आपको बताता हूँ, उसी तरीके से आपको करना होगा।
तो दोस्तों हम आ गए अपने डेस्कटॉप पर। यहाँ पर आपको एक वेबसाइट सर्च करनी है P M J A Y dot G O V dot in. आपको पूरा इसी तरीके से सर्च करना होगा। जैसे आप ये सर्च करेंगे तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इसे आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको सर्च करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मेनू, आप यहाँ पे देख रहे हैं मेनू पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसमें आपको इस वाले ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है village level S E double C data, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे आप शहर का भी कर सकते हैं, विलेज आप समझ रहे हैं कि विलेज का है तो ऐसा नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपको कोई भी मोबाइल नंबर देना होगा जिस पर एक ओटीपी आएगा, तो हम यहाँ पे नंबर डाल देते हैं। ओटीपी डालने के बाद फिर आपको ये जो कैप्चर कोड है ये इसमें डालना है और फिर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। यहाँ पे ये डाउनलोड रिपोर्ट देख रहे हैं और यहाँ पर आपको सेलेक्ट स्टेट नेम सेलेक्ट करना है। तो हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश का लेना चाहते हैं तो हम यहाँ पे उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में फिर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, तो हम यहाँ पे अलीगढ़ सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम अलीगढ़ के रहने वाले हैं। फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं ब्लॉक टाइप, अगर आप यहाँ पर शहर में रहते हैं तो आपको यू एल वी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप गांव में रहते हैं तो आपको ब्लॉक सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे गांव की हम निकाल रहे हैं और जो मतलब कि हमारा जो नाम था वो ब्लॉक में आया था हमारे एरिया का, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ब्लॉक डाला है। फिर यहाँ पर ब्लॉक नेम यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कि आपका जो ब्लॉक है वो क्या है, तो यहाँ पर आपको लेना है। इसके बाद यहाँ पर विलेज नेम आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर अब आपको अपना विलेज सेलेक्ट करना है, गांव का नाम, तो वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फिर आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सर्च होने के बाद में फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको एक जो है पीडीएफ फाइल यहाँ पर मिल जाती है। इस पर आपको पीडीएफ वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये जो पीडीएफ फाइल है वो आपके मोबाइल और लैपटॉप में इसी तरीके से यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। तो आप इसे ओपन करेंगे। फिर इसके बाद आपके सामने यहाँ पर पूरी लिस्ट आ जाएगी जिसमें फैमिली आईडी होगी, नेम होगा इंग्लिश में और यहाँ पर हिंदी में, फिर फादर नेम होगा, हिंदी और इंग्लिश में, फिर मदर नेम होगा हिंदी और इंग्लिश में। इसके बाद यहाँ पर कार्ड क्रिएट का आप ऑप्शन देख रहे हैं, तो यहाँ पर ये एन है, एन का मतलब कि यहाँ पर अभी ये बना नहीं है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर लिस्ट देख सकते हैं। सर्च आप कैसे करेंगे, आप यहाँ पर कंट्रोल एफ दबाएंगे और आप यहाँ पर अब अपने नाम से जो है वो सर्च कर सकते हैं। जो भी आप यहाँ पर नाम डालेंगे तो वो आप नाम से यहाँ पर सर्च कर लेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे ये डाला, तो इस तरीके से ये देखिए, तो यहाँ पे रघुवीर आ गया। तो ये कार्ड नंबर आपको जो है ले आना है और जन सेवा केंद्र पर आपको ये कार्ड बताना है और आपका कार्ड जो है वो बन जाएगा। ऑनलाइन कैसे बनाएंगे इसके बारे में मैंने एक वीडियो बना रखा है, जो कि आपको वीडियो के स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा और उससे आप क्लिक करके देख सकते हैं, घर बैठे अपना कार्ड बना सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना कार्ड बनवा सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मिलता है आपसे नेक्स्ट video में। Bye bye.